Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPSC civil सेवा की Test Series चल रही है, साथ ही साथ UPPSC की भी Test Series चल रही है। तो UPPSC में अपने 70 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे, यह टेस्ट नंबर 71 इंपॉर्टेंट हो गए प्रश्न। फोकस करेंगे इसमें करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर। देखिए, जिन विद्यार्थियों ने भी UPPSC का फॉर्म भरा है और किसी किसी विद्यार्थी में जो है फ़ोटो और सिग्नेचर जो है स्पष्ट रूप से वहाँ अपलोड नहीं हो पाए हैं, तो सब अपना जिसने भी फॉर्म भरा है अपना कम से कम रिव्यू कर लेना एक बार फॉर्म को। और वहाँ एक लिंक खोला गया और वो लिंक 12 जून तक खुलेगा। जिन विद्यार्थियों के भी फ़ोटो और सिग्नेचर ठीक से अपलोड नहीं हुए वो फिर से अपलोड कर दें वहाँ पर, वो डाल कर देख लेना अपना जो है कस्टमर जो भी आपका सॉरी एप्लीकेशन नंबर है उससे बता देगा कि you have successfully uploaded और नॉट। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। भारत में टिड्डी चेतावनी संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? भारत में टिड्डी चेतावनी संगठन का मुख्यालय भारत और उसके पड़ोसी देश में टिड्डियों का हमला जो है वो न्यूज़ में है। भारत के बहुत सारे क्षेत्रों में पहुँच चुकी हैं टिड्डियाँ। तो टिड्डियों के ऊपर एक संगठन है, उस संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? वो है फरीदाबाद में। कहाँ पर है फरीदाबाद? हरियाणा। तो देखिए, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के वनस्पति संरक्षण संगोरथ एवं संग्रह निदेशालय के अधीन आने वाले टिड्डी चेतावनी संगठन का मुख्यालय फरीदाबाद हरियाणा में स्थित है। पूछा जा सकता है प्रश्न इस तरह से, समाचारों में रहा त्रिपुरेश्वरी मंदिर कहाँ पर है बताइए। समाचारों में रहा त्रिपुरेश्वरी मंदिर उदयपुर, अगरतला में, दिसपुर में, जयपुर में। देखिए, यह है उदयपुर में। कौन से वाले उदयपुर में? नॉर्थ ईस्ट वाले उदयपुर में, राजस्थान वाले में नहीं है। तो त्रिपुरेश्वरी जो मंदिर है वो त्रिपुरा के गोमती जिले के उदयपुर शहर में स्थित है। एक उदयपुर कहाँ पर है? राजस्थान में, झीलों की नगरी के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, ये जो उदयपुर है ये इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ माना जाता है। इसकी स्थापना 1501 ईस्वी में महाराजा धन्य माणिक्य के द्वारा की गई थी। पशु बलि की परंपरा के कारण यह मंदिर समाचारों में था और हाल ही में न्यायालय द्वारा इस मंदिर में पशु बलि की परंपरा पर पशु बलि की परंपरा पर जो है वो रोक लगा दी है, इसलिए इम्पोर्टेंट है प्रश्न। त्रिपुरेश्वरी मंदिर त्रिपुरा के उदयपुर शहर का, पशुओं की बलि पर रोक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, थ्री है सॉरी। सशस्त्र बल विशेषाधिकार अधिनियम को कब लाया गया? अफस्पा। सशस्त्र बल विशेषाधिकार अधिनियम को लाया गया 1958 में। ऑप्शन नंबर बी है इसका उत्तर। तो देखिए, सशस्त्र बल विशेषाधिकार अधिनियम 1958 में एक अध्यादेश के माध्यम से लाया गया। ये डेट याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, तेलंगाना की मालती पूर्णा अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की हैं और अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी विंसन मैसिफ है।
देखिए, सात महाद्वीप हैं, उसमें एक अंटार्कटिका जो नीचे की तरफ दक्षिणी गोलार्ध में बर्फ से ढका है, रेप्टाइल्स नहीं पाए जाते यहाँ पर। वाली है ग्रीनरी उगने के कारण ये जो है समाचारों में रहा था, याद रखिएगा इसको। तो दूसरा वाला तो करेक्ट है यहाँ पर, अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी का नाम है विंसन मैसिव, और अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की, या इनको कह सकते हैं महिला बनी है ये। लेकिन ऐसी, ऐसे व्यक्ति विशेष या ऐसी महिला, स्त्री, पुरुष या जो भी है, उसका एग्जैक्ट नाम पता होना चाहिए। तो मालती नाम नहीं है इनका, मालती नहीं है, गलत है वाला पहला वाला स्टेटमेंट। दूसरा है, दूसरा वाला करेक्ट है। विंसन मैसिव जो है वो अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी है, बी है इसका उत्तर। तो नाम क्या है इनका? इनका नाम है मालवत पूर्णा। तो देखिए, हाल ही में तेलंगाना की मालवत पूर्णा, मालती मालवत में बहुत डिफरेंस है। तो अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी जिसका नाम है विंसन मैसिव पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की यह लड़की बनी है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में हज प्रक्रिया को 100% डिजिटल बनाने वाला पहला देश कौन सा है? अच्छा, हज जैसी प्रक्रिया डिजिटल कैसे बन सकती है? जैसे ऑनलाइन आवेदन करना, डिजिटलकरण, फिर क्या करना, वहाँ होटल बुकिंग, वहाँ पर मदीना में टिकट की बुकिंग, ये सब चीज़ जो है डिजिटल करने वाला पहला देश कौन सा बना है? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान या भारत? तो क्या हो सकता है इसका उत्तर? इंडिया, भारत, सी। तो दिसंबर 2019 में भारत हज प्रक्रिया को 100% डिजिटल बनाने वाला पहला देश बन गया है। इसके द्वारा कई प्रक्रियाओं को डिजिटल बनाया गया है, जैसे ऑनलाइन आवेदन करना, इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा, हज पोर्टल और हज मोबाइल ऐप, इलेक्ट्रॉनिक मसीहा स्वास्थ्य सुविधा, मक्का मदीना में निवास योग्य भवन या फिर यातायात सुविधाओं की जानकारी आदि, ये सब शामिल है इसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रहा गंजीफा क्या है? मुगलकालीन मुद्रा है, मौर्यकालीन मुद्रा है या फिर मध्यकालीन युग में मुगल शासन काल के दौरान प्रचलित एक चित्रकला शैली। तो गंजीफा क्या है? एक प्रसिद्ध चित्रकला चित्रकला शैली है, मुगल शासन काल के दौरान जो प्रचलित हुई और मध्यकालीन युग में। ये है इसका उत्तर, गंजीफा। तो गंजीफा मध्यकालीन युग में मुगल शासन काल में एक प्रचलित चित्रकला शैली है। गंजीफा शब्द की उत्पत्ति फारसी शब्द जो है गंजीफे से हुई है, जिसका अर्थ है पत्ते खेलना। यह सामान्यतः गोलाकार पत्तों पर बनाई जाने वाली एक जटिल चित्रकारी शैली है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। फोर्ब्स की सौ शक्तिशाली महिलाओं की सूची 2019 में भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां, चौंतीसवां। इस तरह के प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और पूछे जा सकते हैं। इनको स्थान मिला है चौंतीसवां।
तो फोर्ब्स 2019 की विश्व की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को चौंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारतीय पोषण एंथम को किसके द्वारा जारी किया गया या फिर गाया गया है? देखिए इंपॉर्टेंट हो सकता है प्रश्न। भारतीय पोषण एंथम को गाया गया किसके द्वारा? शंकर महादेवन और साथ किसने दिया? प्रसून जोशी। शंकर महादेवन और प्रसून जोशी। ए आर रहमान लगाकर इसको गलत मत कर देना। तो दिसंबर 2019 में राष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने भारतीय पोषण एंथम नई दिल्ली में लॉन्च किया और यह जो एंथम है वो शंकर महादेवन, मशहूर सिंगर और प्रसून जोशी द्वारा गाया गया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। इनमें से किस मंत्रालय द्वारा भारतीय पोषण कृषि कोष को चलाया जा रहा है? भारतीय पोषण कृषि कोष को चलाया जा रहा है किसके द्वारा? केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा? केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। तो नवंबर 2019 में केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा भारतीय पोषण कृषि कोष की स्थापना की गई, शुरुआत की गई। इस पहल का उद्देश्य है कुपोषण को दूर करने के लिए बहुक्षेत्रीय ढांचा विकसित करना। यह महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा बिल एवं मेलिंडा फाउंडेशन के सहयोग से चलाया जाएगा, याद रखिएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर दस पर। ये था नाइन। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में चर्चा में रही सुगौली की संधि कब हुई थी? किस किस के बीच है ये? भारत और नेपाल। हुई कब थी ये? सुगौली। तो इससे सोलह याद रखिए, सुगौली सोलह, सुगौली सोलह, एटीन सिक्सटीन में, अठारह सौ सोलह में। तो देखिए, हाल ही में चर्चा में रही सुगौली की संधि मार्च 1816 को संपन्न हुई थी। ये संधि भारत नेपाल काला पानी विवाद के कारण चर्चा में रही है हाल ही में, क्योंकि उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में स्थित काला पानी उस त्रिकोण पर स्थित है जहां भारत, चीन एवं नेपाल की सीमाएं मिलती हैं। काला पानी क्षेत्र लगभग 400 वर्ग किलोमीटर में विस्तारित है, जिसमें नेपाल के धारचूला जिले जिसमें नेपाल के धारचूला जिले को भी शामिल किया गया है, को भी शामिल। या इसको ऐसे कर सकते हैं, जिसमें ये पहली बात तो ये धारचूला है, ये त्रुटि या प्रिंटिंग मिस्टेक है, धारचूला, धारचूला नेपाल का।
चलिए 1816 याद रखिएगा, जिसमें नेपाल का धारचूला जिला भी शामिल है। इक्का होगा ना यहाँ पर, हम्म, का। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। कोप ट्वेंटी फाइव का सम्मेलन पहले कहाँ प्रस्तावित था, जिसे बाद में स्पेन की राजधानी मैड्रिड में आयोजित किया गया? कहाँ प्रस्तावित था पहले ये? ये प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट है। पहले प्रस्तावित था ये चिली में, लेकिन आयोजित कहाँ पर किया गया? चिली ने इसको मना कर दिया था कुछ कारणों के कारण। फिर स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में हुआ ये। चिली कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में। और स्पेन कहाँ पर है? यूरोप में। मतलब कॉन्टिनेंट ही अलग हो गए पूरे। तो कोप ट्वेंटी फाइव सम्मेलन पहले चिली के सेंटियागो में प्रस्तावित था, जिसे चिली संकट के कारण रद्द करना पड़ा और बाद में इसे स्पेन की राजधानी मैड्रिड में आयोजित किया गया। बैठक से पहले चिली में हिंसक प्रदर्शन एवं सामूहिक लूटमार हुए थे, जिसका कारण चिली के उपनगरीय रेल किराए में वृद्धि था। इन सब के कारण स्पेन की मैड्रिड में हुआ ये। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। जी सेवन देशों में निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं है? जी सेवन न्यूज़ में, क्योंकि इंडिया इसमें शामिल होने के लिए जो है उसकी बात कही जा रही है, भारत इसमें शामिल होगा या हो सकता है। तो ये प्रश्न जी सेवन से कोई किसी भी प्रकार से बन सकता है कि कब हुआ इसका मुख्यालय या फिर हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका, और सबसे ज़रूरी कि इसमें सदस्य कौन कौन है। उन सेवन की गिनती सात को तो याद रखो कम से कम, चार तो इसमें कौन है यूरोप के हैं, एक अमेरिका है, कनाडा है। तो देखिए पहले था ये जी सिक्स, जी सिक्स था, फिर इसमें जब कनाडा आया ना तो ये जी सेवन हो गया। अब कनाडा के बाद इसमें रूस आया तो ये जी एट हो गया, लेकिन रूस 2014 में छोड़कर चला गया। किसके कारण छोड़ा उसने? अमेरिका से ही रहती है उसकी तना तनी, तो ये फिर से जी सेवन हो गया। तो अभी ये वर्तमान में जी सेवन ही है, और इसमें इटली है, जर्मनी है, फ्रांस है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है, अमेरिका है, कनाडा है। रूस इसमें है नहीं वर्तमान में, जी सेवन है ये, तो ये गलत हो जाएगा इसका। तो जी सेवन देशों में रूस शामिल नहीं है, France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, America तथा कनाडा इसमें शामिल हैं। अगर भारत इसमें शामिल हो गया तो ये फिर से जी एट हो जाएगा। देखिए 1976 में कनाडा इसमें शामिल हुआ था, तब जी सिक्स से जी एट बन गया। फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस सम्मेलन में रूस शामिल हुआ, लेकिन अट्ठानवे के बाद जो है 2014 में रूस बाहर भी निकल गया, तो फिर से ये जी सेवन बचा। अब इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो तेरहवां प्रश्न है, जी सिक्स देशों का पहला सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? 1975, 1976, 1977 या 1978? इस वाले ऊपर से एक्सप्लेनेशन से निकल जाएगा क्या इसका आंसर? 76 में तो इसमें कनाडा शामिल हुआ, 76 में इसमें कनाडा शामिल हुआ, तो 76 से पहले ही हुआ होगा या बाद में हुआ होगा?
जी सिक्स देशों का पहला सम्मेलन कब हुआ? नाइनटीन उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो देखिए जी सिक्स देशों का पहला सम्मेलन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, मतलब ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए ना यहाँ पर, कुछ ज़्यादा ही प्रिंटिंग मिस्टेक है इसमें। नाइनटीन सेवेंटी फाइव मतलब उससे पहले ही हुआ होगा ना, सेवेंटी सिक्स में वो शामिल हुआ। तो जी सिक्स देशों का पहला सम्मेलन उन्नीस सौ पचहत्तर में पेरिस में हुआ। अब जी सिक्स में यानी अगले वर्ष नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में कनाडा शामिल हुआ, तो ये जी सेवन हो गया इसका नाम। क्या हो गया? कनाडा शामिल होने पर ये जी सेवन हो गया। फिर आता है उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसमें रूस शामिल हुआ तो ये जी एट हो गया। लेकिन रूस जो है दो हज़ार चौदह में बाहर निकल गया इस संगठन से, तो फिर से ये जी सेवन हो गया। अब भारत के इसमें शामिल होने की बात की जा रही है, सामने आ रही है, तो ये जी एट हो जाएगा फिर से। देखते हैं कब तक होगा या होगा या नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। पांचवें ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का आयोजन कहाँ किया गया? रूस के व्लादिवोस्तोक में, या फिर थाईलैंड के बैंकॉक में, या जापान के ओसाका में, या ब्राज़ील के वियारिज शहर में? कहाँ पर पांचवें ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का आयोजन? ऑप्शन नंबर ए है इसका उत्तर, रूस में। तो पांचवें ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का आयोजन सितंबर 2019 में रूस के व्लादिवोस्तोक में किया गया। कहाँ पर किया गया? रूस के व्लादिवोस्तोक में। अगस्त 2019 में फ्रांस के बियारिट्ज़ में जी सेवन का आयोजन किया जाएगा, याद रखिएगा। सॉरी, किया गया, किया जाएगा नहीं। अगस्त 2019 में फ्रांस के बियारिट्ज़ सेवन, बियारिट्ज़ में जी सेवन का, जी सेवन सम्मेलन का आयोजन किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर, ये प्रश्न पूछा जा सकता है अलग से, 2019 में कहाँ हुआ? तो फ्रांस के बियारिट्ज़ में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। जी सेवन का छियालीसवां सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? जी सेवन का छियालीसवां सम्मेलन वो कौन सा था? 2019 में जी सेवन का पैंतालीसवां था कहाँ? फ्रांस के बियारिट्ज़ में। तो ये छियालीसवां, तो ये कहाँ पर होगा? ब्राज़ील में, कैलिफोर्निया में, केप डेविड में, कहाँ पर? तो ये केप डेविड में होगा छियालीसवां। पैंतालीसवां कहाँ पर हुआ? फ्रांस के बियारिट्ज़ में। और सैंता छियालीसवां होगा कहाँ पर? कैंप डेविड में। तो देखिए जी सेवन का छियालीसवां सम्मेलन 2020 में कैंप डेविड में आयोजित किया जाएगा, याद रखिए। ये पूछा जा सकता है इंपॉर्टेंट, पूछा वो भी जा सकता है कि कहाँ आयोजित हुआ 2019 में। तो 2019 वाला फ्रांस के बियारिट्ज़ में, और ये कहाँ पर होगा? छियालीसवां 2020 का कैंप डेविड में। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर डालना एक से दो बार। धन्यवाद।